नमस्कार आप देख फ्रेंड या नियूस मैं हूँ आपके साथ अनन्या बेदी किस्ता कुर्सी का में आपका स्वाकत है जहारखन विदान सबच नौँ में पहले चरण की 43 सीटों पर जनता ने नेताओं के भवश्य का फैसला कर दिया है तो वहीं 20 नवेंबर को होने वाले दूसरे और अंतिन चरण के लिए प्रत्याशी ने पूरा दसूर लगा रखा है दूसरे चरण में कई हॉट सीट भी हैं जसमें सबसे महत्मूर है सबसे हॉट सीट है बरहेट विदान सबच इस सीट से एक बार फिर से मुख्यो मंतरी हेमन सूरेइन चुनावी मैदान में है बरहेट विदान सबच शेतर की अगर बात करें तो ये साहिब गंच जिले में आती है बरहेट विदान सबच को जामूमों का किला भी कहा जाता है क्योंकि 1990 से लेकर अब तक यहां दूसरी पार्टी का खाता तक नहीं खुला है साल 2014 से मुख्यो मंतरी हेमन सूरेइन लगातार इस इलाके का प्रतिनिधृत करते आ रहे हैं मुख्यो मंतरी का विदान सबच शेत्र होने के बाब जूत इस इलाके का जो विकास होना चाहिए क्या वो हुआ है यहां के आदिवासियों के मन में क्या चुल रहा है क्या वो इस बार भी जामूमों के साथ जाएंगे या फिर उन्हें भी बदलाओ चाहिए बरहेट से देखिया हमारे समादता रितेश मिश्रा किये चुनावी रिपोर्ट चारखन विदान सभा चुनाओ की इस चुनावी यात्रा में अब इंडिया न्यूज की टीम पहुँच चुकी है संथाल परगना इलाके के सबसे प्रमुख जिलों में से एक साहिब गंजला जिसका अपना पौरानिक एतिहासिक और समरिद्शाली इतिहास रहा है और इस जिले की बात करें तो ये जिला अपनी वीरता के लिए जाना जाता है अपनी संस्कृती के लिए जाना जाता है अपने वन्स और खनी संपदा के साथ साथ यहां के पहाड़ों के लिए जाना जाता है सबसे खास बात यह है कि सन 1855 में इसी इलाके से अंग्रेजों के खिलाफ खूल करांती हुई थी और सीधो कानों की वीरता से अंग्रेजों ने घुटने टेक दिये थे तो ये जो इलाका है अपनी वीरता के लिए भी जाना जाता है अपने इतिहास के लिए भी जाना जाता है और अपनी संस्कृती के लिए भी जाना जाता है तो आज हम अपनी इस चुनावी वोट यात्रा में इस जिले के प्रमुक विधान सभा सीट यानी बरहेट में चलेंगे और बरहेट क्यूं है सबसे होट सीट ये इसलिए है क्यूंकि जारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन यहां से विधायक है तो अब जानने वाली बात ये हो जाती है कि पूरे प्रदेश के विकास का दावा करने वाले हेमंत सोरेन ने अपने विधान सभाक छेत्र का कितना विकास किया है उनके दावों और वादों पर लोग यहां पर कितना भरोसा करते हैं वो अपने वादों को लेकर कितना खरा उत और यहां पर विकास की असल तस्वीर क्या है आज अपने इस चुनावी यात्रा में हैं बरहेट की जंता से हम जानने की कोशिश करेंगे बरहेट जाने के ही क्रम में हमें एक गाउ मिल गया है और ये बोरियो विधान सबक छेत्र में आता है देखें कि पीछे यहां भी आप देखेंगे तो दूर दूर तक आपको जंगल और पहाड़ी दिखाई देंगे यानि प्राकृतिक तोर पर यह इलाका काफी खुबसूरत है और सबसे खास बात यह है कि अगर साहिब गंजिला की बात करें तो तीन विधान सबा सीट्स आती है और तीन सीट्स में दो पर जेमेम का कबजा है और पूरे संथाल इलाके की अगर बात करें तो इसे गड़ कहा जाता है संथाल इलाके का यह गड़ है यानि यहां बीजेपी का खाता भी नहीं खुलता है यह बताईए कि अब तो चुना यह रिंचरा है आपके विधायक कौन है वही जैय मैम का तो इवे तहीं कि बगल वाले बरहेट के विधायक हैं आपके मुख्यमंत्री ही तो इस इलाके का जितना विकास होना चाहिए यह सारी चीजें हुई है कि नहीं कि मुख्यमंत्री उनकी पार्टी का विधायक सारे पानी रोजी रोजगार अस्पताल स्कूल कॉलेज यहीं होता है न विका स्कूल तो सरकारी स्कूल है और उसके बाद नया स्कूल तो नहीं बना है और गाह में सड़क अभी बन रहा है और बिजली है चलिए अच्छी बात है कि जो बेसिक जो डेवलोप्मेंट के क्राइट में कार्तिक दास तो अभी इसी ओलाके के हैं नई राजमाल उंट इस मनें कि यहां से कितना eस मिसली ऌठा बुल इस इसी इलाके से आपके जो जारयकर्ण के मुख्यमंत्री हैं वो विधायक हैं तो बाकी इलाकों से आपके इलाके का विकास हुया है क्या चल रहा है इस फ यहां का क्या मूड है क्योंकि यह पूरा संथाल इलाका जो है यह माना जाता है कि जेएमेम का गड़ है यह दखिए इस बार शिर्फ बीजेपी ही आएगा इसलिए कि अब बीजेए हमंद सरकार कुछ काम ही ने कि रोजगार ही ने दिए ऐसा क्यों बोल रहा है आप ही के इला स्थिदू कानुगा जो वरंसका उसको भी कुछ नहीं दिया तो क्या चाहिए मैया सम्मा नियोजना तो पूरे जहरकण में कहले हैं कि सरकार हमारी फिर से आएगी उत लोब लबावन है दूत पांक साल जीता तो उस हमें कहां दिया कुछ अभी तो लोब लबावन दुतिन तो आदिवासी कैसे बीजेपी को वोट कर देगा अधिवासी इस बात समझ गया है उदर जो पहले ना तो पहले नहीं समझा वा था आप समझ चुका है कि हम गो किसको देना है किसको नहीं उनके नाम पर सिर्फ राजनिति होती है आप आएंगे ग्राउंड जीरो पर बरहेट यह पूरा इलाका जो है जेमें का है बाबू एक मुट सुनना तुम्हारा क्या नाम है इधर आओ पढ़ाई करती हो हां स्कूल में कैसी पढ़ाई है तुम लोग को ड्रेस कॉपी किताब जो स्कूल में भोजन मिलता है या सुभी धाएं वो मिलती है कि नहीं इधर देखके मिलता है किताब को पी और खाना भी तुम्हारी मम्मी को मैय सम्मान योजना से पैसा मिलता है यह अच्छी बात है कि अगर जो चीजे मिल रही है आज यह बाग बहुत सारे लोग जो है खैरादिवासी कल्चर है उस पर सवाल हम नहीं उठा सकते हैं तो अब किसकी सरकार जा मुखे मंतरी हैं विधायक्ष हैं आपके तब तो आपके में ज्यादा विकास हुआ होगा? बात हम ऐसे लेकर हैं किस पार्टी से हमंभाजपास है है हां हारा गंचा भाजपास वह देखें पूरा इलाका जो है वो जेमेम का गड़ है इस बार यहां के लोगों का क्या मूद है यहां का मूद है भाजपा का अधिका भाजपा क्यों एक यह तो गड़ रहा है हम मैंने जो सुना है कि 1990 से जेमेम छोड को छोड के कोई दूसरा नहीं आया अब जो जो जिसका मन है उसी में दे पाया हमारा वो ही है और बुलिए क्यों बदला हो रहा है बदला क्यों हो रहा है कि हैं कुछ नहीं मिल रहा है क्या क्या नहीं मिल रहा है और रासन धंक से नहीं मिल रहा है आप का जाके पैंसन नहीं मिल रहा है पैंसन भी रुका हुआ है कुछ नहीं मिला है तो यह देखिए मुख्य मंत्री जो धावा कर रहे हैं कि जारकरण का उन्होंने काया कल्प कर दिया है उन्हीं के इलाके के उन्हीं के गड़ के लोग उनकी पोल खुल रहे हैं क्या नाम है राहुल कुमार राहुल जी आपके यहां भी इलेक्शन है और से आपके विधायक हैं मंत्सोरिन मुख्य मंत्री हैं आप हर जगा घूमते होंगे युवा हैं क्या लग रहा है कि यहां पर जो डेवलप्मेंट होना चाहिए वो है या उसमें और गुंजाई से जहां तक तो देखा जाता है भी जारकरण में तो बहुत सारा की बात करें बोरियों की बात करें यह गड़ है और मुख्य मंत्री ही यहां के विधायक हैं तो इस इलाकी के अगर बात करें तो वो डेवलप्मेंट कैसा है यहां पर सरकार की योजनाओं की पोल खोरकर रख दी है लेकिन कुछ लोग हैं जो सरकार की योजनाओं की तारीब भी की है उनका कहना है कि नहीं चीजे थोड़ी अलग है लेकिन जो डेवलप्मेंट हमने देखा है कि मुख्य मंत्री है इस इलाके से हेमन सोरेन जो डेवलप्मेंट होना चीहता वो नहीं दिखा है आपका क्या न करेंगे कि जिस इलाके का विधायक राज्य का मुख्यमंत्री है उस इलाके का development कितना हुआ है कि मुख्यमंत्री हेमन सोरेन का जो विधान सबाक्षेतर है बरहेट वहीं पर हम मौजूद हैं लगातार हम जारकन में चुनावी यात्रा कर रहे हैं और इसी दोरान बरहेट में भी एक जो आटो है वो खचाखच भरा हुआ मिल गया हलाकि आटो पर इतना आदमी बिठाना नहीं चाहिए इतना आदमी क्यों बहें भी ठीक है वडिकत तो नहीं होगा है बजले वजी चबाए और क्या दीक बढ़ियां ये सारी चीज है दिकत क्या हो बताई है अभी तो दिकत तो नहीं है अब लोग को क्या कोई दिकत है गाउं में कौन गाउं की रहने वाली है पिपर जुडिया पिपर जुडिया है पैसा मिलता है कि नहीं घर मकान बच्चा के लिए पैसा मैया समान का पैसा मिलता है अब लोग में बच्चों को दूद वेगर मिलता है खाना अब लोग में लीक कर जमा कर देशार फिर वहां से क्या कर नहीं कर आम लोग तो कैसे जनेंगे मुख्यमंत्री तो आप ही के बिरत बीच के हैं यहीं के नहीं तो क्यों नहीं कर देखिए कि ये मुख्यमंत्री का इलाका है आप विधायक हैं कितने लोगे कोटों में बैठे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस बच्चा भी जोड़ रहा हैं ग्यारा बारत तेरह चौदा 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 22 ये बच्चा 23 ये महिला 24 तो ये 25 उडर सोय हुए है 26 ऐसे लेकिन यातरा नहीं करना चाहिए ठीक है एक्सिडेंट हो कि ये सारे लोगा दिवासी हैं और इन ही लोगों के नाम पर राजनीती होती है सबसे खराब बात मुझे ये लगी कि हमन्ट सुरेन आप इस इलाके के विधायक है इन ही लोगों के बीच के हैं यही लोग आपको चुन कर ना सिर्फ विधान सभा में बेजते हैं बलकि आप कि सरकार भी बनवाते हैं और आपको मुखे मंत्री भी बनवाते हैं बड़ो कोई दिकत नहीं है लेकिन जब इनको कुछ देने की बारी आती है ये सारे आदिवासी लोग हैं ये सारी आदिवासी महिलाएं हैं कोई राजनीतिक नहीं है और ये लोग बड़े सीधे सच्चे होते हैं सभी अपने अपनी बात रखी ना मया सम्मान योजना का लाभाब दे सके ना यहां पर डेवलप्मेंट दे सके देखिए कि एक छोटा सा ओटो है रिस ओटो में 25 लोग सवार है अगर एक्सिडेंट होता है कौन जिम्मेदार होगा लेकिन सवाल आज इसलिए नहीं उठाएंगे क्योंकि मजबूरी है ऐसे ओटो में ऐसे खटारा ओटो में यात्रा करना तो एक खचाखच बरा हुआ है और यह इस्तिती है जारखंड की और जारखंड के मुख्यमंत्री जो हैं हेमन सुरेन उनके विधान स सवाक्षेतर बरहेट की यह तस्वीर हमने आपको दिखाई तो यह बताने के लिए काफी है कि आदिवासियों के नाम पर राजनीती होती है उसके सभी लोग हितैशिब बनने का दावा करते हैं लेकिन जब आदिवासी समाज को देने के बारी आती है तो फिर आप पल्ला ज होजूद हैं और लगातार अलग-अलग इलाकों से हम खबर कर रहें इसी बीच हमें कुछ युवा भी मिल गए और युवाओं ने कहा कि हमारी बात भी सुनी और बिल्कुल इनकी बात हम सुनेंगे ये बताईए कि इलक्षन हो रहा है सबसे जादा आपी लोग चर्चा में है कि युवाओं की सरकार है हमन सुरेन की सरकार है और सबसे खास बात है कि हमन सुरेन आपके विधायक है राज्य के मुखे मंत्री बरहेट का कितना विकास हुआ और युवाओं को क्या चाहिए बरहेट का कुछ विकास नहीं हुआ है सर ना हॉस्पीटल बना है अगर आपके पास गाड़ी की खर्चा है, आपके पास पैसा है, तो ट्रीटमेंट होगा, गरीब के लिए कोई फैसलिटीज नहीं, इलेक्टिसीटी देख रहे हैं, यह हम लोग का भाग यह है, जो इलेक्टिसीटी देख पा रहे हैं, हम लोग जब बच्मन में थे, तब इल क्योंकि मुखे मंत्री का इलाका है, जो बाकी इलाकों से ज़्यादर डेवलप होना है, हम लोग को और सड़क अच्छा देखने को मिलता है, उसके अवालाबाद ना रोजगार है, ना हस्पलेटी है, ना सिक्षा वववस्ता है, सब ठप है यहाप, कहा जाता है कि यह इला है, उनके कर्मचारी जो भी है, उनलोग बता पाएंगे कि विकास की वज़े से रुका हुआ है, जो भी बने, सरकार आज से नहीं है, सरकार पजास साल से, वह इसे तो नहीं है, किसी NDA है या UPA है, NDA भी आता है, UPA लेगिन, सब को और सब बोल देता है, इलाका इसलिए महत्यपूर्ण है, कि जो राजी का सबसे बड़ा मुखिया, जो मुख्यमंत्री है, वो आपके इलाकी का विधायक है, वो आपका प्रतिन दित्व कर रहा है, तो उस लिहाद से मैं, इसलिए मैं आया हूँ, कि विकास यहां हुआ कि नहीं, क् विकास के बारे में तो देखिए, एक महिना से बिजली अच्छा हुआ आपको, जो बात है लेकिन बिजली और रोट छोर का और कुछ भिकास नहीं है, क्या-क्या नहीं हुआ, जिसे होस्पिटल है, होस्पिटल में इतना बुरा होस्पिटल आदाब और हेट रह जाएगा अगर जरूरत परेगा तो, लेकिन होस्पिटल में डॉक्टर का कुछ भरोसाई नहीं है, हम लोगों को चाहिए डॉक्टर अच्छा और किसी का जैसे मिरार क्या कमी है, तबियत खराब था, तो हस्पिटल ले गए तो हस्पिटल में कुछ बेवस्ता नहीं है, रात को कमी है, और क्या कमी है, और क्या कमी है, और सिख्चा भी है, लेकिन में हुआ होस्पिटल, ठीक है, होस्पिटल सही है, लेकिन युवा, युवाओं को रोजगार भी चाहिए, युवाओं को नोकरी भी चाहिए, अगर मुख्यमंत्री का इलाका है, तो बाकी छेत्रों से इ कुछ डेबलप्मेंट नहीं है सर यहां के जो विदायक है जे मैं उस हिसाब से कोई डेबलप्मेंट कोई भी कोई भी कमपनी वगरा कुछ भी जो रोजगार दे वह ऐसा कुछ भी नहीं आया है ठीक है ना सिक्षा वैवस्ता भी कि यहां पे इतना वारा छेत्र है आप बोलत बिहार जारकर्ण अपने देखा होगा सबसे बड़ी बात है कि यहां के जो आप मुख्यमंत्री हैं वह आपके विदायक हैं जन्प्रतिनीदी हैं तो उस लिहाज से इस इलाके का बरहेट का किस तरह से डेबलप्मेंट हुआ है हमारे मुख्यमंत्री अच्छा डेबलप्म करवाए हैं हुआ उनक्ष के अवह था दिया कि नर्योजी है नरोजगार हैं अपतना साब का अपना अबुआ यहांके वोग नहीं सबका आम हमारा यह नाम योगंदर कुमार गुप्ता हुआ बहुत ही की बात है कि हमारे बरहे तरहा भी धान सείजा को मुखमंत्रि हेमस्वें स्कुर्ण invented क्इwno हैं मिले आग इसकी की बात इसी सरी के नहीं हो जाए के मुख्छ मंत्री विकास वहाम किसी के नजर में मेरे नाम मुहम्मद सारुकन सारी हुआ अब वास किसलिए किया केंद्रा वला रोक के रखा पिया मवास नहीं देरा रहा हुँ तो आप सिर्फ कमजोर देख रहा है इसको किस तरह कमजोर करेंगे यहां से भागे गए यहां पूरा पॉलिटिकल बाता बोले नहीं जो सच्छा कर vivo situation के रूठ है आरे रूठ किया अधिवासियों नहीं का दिया सब देख रहा हुँ मैं आप से ज्यादा में देख रहा हूँ आदिवासियों नहीं का दिया नब्ली से वोटने थया आँ नहीं देंगे आपका इस सर जैसे बोले कि कोलेज नहीं है आप भुगनाडी जाहिए इतना वड़ सामधार इसका वाद आप चल जाए तो आगे पागे पागे जानते हैं इंसान को मरेगा ना अगर इंसान का हाट एटक हो जाएगा तो हम गैरेंटी लेते हैं इंसाने देखा कि पर जागरूग नहीं होगा उसमें कुछ नहीं को जागरूग कर दिजिए जागरूग हमारा आप जिससे जागरूग नहीं हो रहे हैं जब तक जागरूग यह सिर्प कहने में बाते अच्छी लगती थोड़ा अपसाइड कर लीजे आई यह ना और इसी बीच दिली से आ रही बड़ी खबर कर उकर लेते हैं आम आदमी पाटी नेता महेश खीची मेर बने मेर के लिए महेश को 133 वोट मिले हैं बीजेपी उमीदवार को 130 वोट मिले हैं